नमस्कार सभी को मेरी तरफ से राम राम। जो दर्शक इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे उनको भी राम राम। ये वीडियो जिस टॉपिक पे मैं बनाने जा रहा हूँ, मुझे पता है ये वीडियो काफ़ी दूर दूर तक देखी जाएगी और जहाँ जहाँ तक भी ये वीडियो देखी जाए उन सभी को मेरी तरफ से राम राम। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म जो शब्द है जिसे हिंदी में वर्दी भी कहा जाता है, हर एक एक ना डिसिप्लिन्ड ऑर्गेनाइजेशन में एक यूनिफॉर्म होती है, वर्दी होती है। जैसे पुलिस की बात करें तो पुलिस की यूनिफॉर्म है, डॉक्टर्स की बात करें तो डॉक्टर्स भी सफ़ेद कोट में ही डॉक्टर दिखते हैं। अगर सफ़ेद कोट में ना हो कोई तो हमें कैसे पता वो डॉक्टर है। एयरफोर्स, उनकी भी यूनिफॉर्म है, नेवी, नेवी की भी यूनिफॉर्म है, इंडियन आर्मी, उनकी भी यूनिफॉर्म है। एक यूनिफॉर्म से ही पता चलता है कि ये व्यक्ति उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक इसी तरह से इस यूनिफॉर्म का जो कंसेप्ट है वो कहाँ से शुरू होता है? इस यूनिफॉर्म का कंसेप्ट शुरू होता है स्कूल से। स्कूल में बच्चों को यूनिफॉर्म पहनाई जाती है ताकि बच्चों के अंदर एक समानता रहे। यूनिफॉर्म पहनाना, उसके पीछे मेन कारण क्या है? स्कूल के अंदर आशीष कोहली भी है, स्कूल के अंदर राम भी है, स्कूल के अंदर गुरसिमरन भी है, स्कूल के अंदर मुजम्मिल भी है, स्कूल के अंदर कोई बच्ची भी है किसी भी नाम से, आलिया। अब ये सभी बच्चों के अंदर समानता किस तरह से होगी? धर्म, जाति, उनकी कास्ट, इन सब चीज़ों से उठकर वो समानता की जाती है यूनिफॉर्म से। सभी बच्चों की सेम यूनिफॉर्म होती है। इसीलिए इस वीडियो का टॉपिक है यूनिफॉर्म ज़रूरी है या फिर Hijab. Hijab को लेकर काफ़ी देर से कुछ कंट्रोवर्सी बनी हुई है और ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई कर्नाटका से कि भाई Hijab पहनने के लिए हाई कोर्ट में कुछ लोग चले गए कि भैया Hijab Uniform के अंदर नहीं आता, इसीलिए हाई कोर्ट में मामला चला गया। आज हाई कोर्ट के अंदर उस मामले की सुनवाई थी और उसके अंदर डिसीज़न ये लिया गया कि Hijab ज़रूरी नहीं है पहनना, स्कूलों में Hijab ज़रूरी नहीं है पहनना, इसलिए सिर्फ यूनिफॉर्म पहने। यूनिफॉर्म का मतलब है सिर्फ यूनिफॉर्म, उसमें ना Hijab आता है, ना ही हमारे हिंदू धर्म में जो हम, हम लोग धोती पहनते हैं अपने सनातन धर्म में, वो भी ज़रूरी नहीं है।
अगर कोई सनातन धर्म का या हिंदू धर्म का व्यक्ति धोती डाल के नहीं जा रहा है तो Hijab भी इस तरह से ज़रूरी नहीं है। इस तरह की कई सारी बातें आपको सोशल मीडिया में सुनने को मिल रही हैं। अब इसी Hijab को लेकर अब कुछ भी होता है हमारे Jammu Kashmir के अंदर तो बात उठनी ही है। कभी भी देखो, उमर अब्दुल्ला, Mehbooba Mufti अनएम्प्लॉयमेंट पे बात नहीं करेंगे, ये कभी होम गार्ड्स की बात नहीं करेंगे, एसपीओ की बात नहीं करेंगे, पीएचई डेली वेजर्स की बात नहीं करेंगे, पीडीडी डेली वेजर्स की बात नहीं करेंगे। ये कभी भी यहाँ पर जो लोगों में बेरोजगारिता है उसकी बात नहीं करेंगे, Hijab के ऊपर कमेंट कर रहे हैं। बताइए, बात करें ना, आज बात करें 370 से कितना नुकसान हुआ हमारे Jammu Kashmir में, उसकी बात करें ना। क्यों आज Hijab की बात क्यों? आप सोच रहे होंगे मैं ये क्या बोल रहा हूँ। मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ, आज मैं जब कश्मीर फाइल्स की बात करता हूँ तो आज जिन लोगों को परेशानी है कश्मीर फाइल्स से, वो यही बोलते हैं, आशीष कोहली अनएम्प्लॉयमेंट की बात करो, आशीष कोहली 370 की बात करो, आशीष कोहली पीएचई पीडीडी डेली वेजर्स की बात करो, हमारी बात करो, आपको क्या लेना देना है कश्मीर फाइल से? मैं भी तो अभी यही कह रहा हूँ कि उमर अब्दुल्ला, Mehbooba Mufti को Hijab से क्या लेना देना है? वो क्यों नहीं बात करते Jammu Kashmir के युवाओं के लिए? आज Mehbooba Mufti जी ने क्यों नहीं अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर बात की? उमर अब्दुल्ला जी ने क्यों नहीं बात की अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर? बात करनी चाहिए ना, चीफ मिनिस्टर रहे हैं यहाँ के, क्यों नहीं बात कर रहे? आज कश्मीर फाइल्स लगी हुई है, बात करें ना, वो अपना पक्ष बताएं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के उस समय चीफ मिनिस्टर थे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उन्होंने क्यों रिज़ाइन करके फ़ौरन चले गए? आज रखें ना वो पक्ष सामने, क्यों नहीं रख रहे? लेकिन नहीं, उनको Hijab जो कि कर्नाटका का मामला है, Jammu Kashmir में क्यों उसका बात की जा रही है? क्यों बात की जा रही है बताइए, किस लिए बात की जा रही है? इसीलिए इस टॉपिक के ऊपर मैं चाहूँगा कि आप लोग भी कमेंट रखें कि स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में यूनिफॉर्म ज़रूरी है या Hijab. ये आप लोग अपनी राय रखें, मैं इसके ऊपर कोई राय नहीं रख रहा, क्योंकि मैं राय रखूँगा तो लोग कहेंगे कि ये पता नहीं इस धर्म के ख़िलाफ़ है। और भैया, मैं किसी धर्म के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। जो लोग ये चीज़ बोलते हैं मैं उनसे ज़्यादा धर्म को फॉलो करता हूँ, हिंदू धर्म को भी, मुस्लिम धर्म को भी, सिख धर्म को भी और क्रिश्चियनिटी को भी। जो लोग ये बोलते हैं ना, मैं उनको पहली बात कर दूँ क्लियर, जो लोग ये बात बोल रहे हैं कि मैं किसी धर्म के ख़िलाफ़ हूँ, मैं उनको चैलेंज करता हूँ, चलो मेरे साथ माता वैष्णो देवी, और मैं भी उनके साथ चलूँगा शाहदरा शरीफ, चलो मेरे साथ बाबा अमरनाथ जी के दर्शन करने, और मैं भी उनके साथ चलूँगा हर दरगाह में। आप ही ना करेंगे, मैं ना नहीं करूँगा। मैं दरगाह में भी जाऊँगा, मैं शाहदरा शरीफ में भी जाऊँगा, मैं राजौरी की, पुंछ की, पुंछ की सबसे बॉर्डर के ऊपर जो एक दरगाह है मियाँ पीर जी की दरगाह, वहाँ पर भी जाऊँगा। चलिए, मना ये वही लोग करेंगे जो मुझे सर्टिफिकेट देना चाहते हैं कि ये किसी धर्म के खिलाफ हैं। मैं ओपनली चैलेंज करता हूँ, चलिए मेरे साथ माता वैष्णो देवी जी की यात्रा करके आते हैं। दस किलोमीटर की यात्रा है, चलेंगे पैदल। वही मना करेंगे, मैं मना नहीं करूँगा। मैं भी कहता हूँ, माता वैष्णो देवी जी की यात्रा करने से पहले आपके साथ शाहदरा शरीफ चलूँगा या फिर अजमेर शरीफ चलूँगा। मैं मना नहीं करूँगा, वही मना करेंगे जो ठेकेदार बने हुए हैं धर्म के और यहाँ पर मुझे धर्म के बारे में ज्ञान बांटेंगे। इसलिए मेरे साथ ये ज्ञान की बात तो बिल्कुल ही नहीं करना, खास करके धर्म को लेकर, क्योंकि धर्म में मैं उनसे ज़्यादा हर धर्म का की पूजा करता हूँ, सम्मान करता हूँ, आदर करता हूँ। पहली बात तो ये क्लियर। दूसरी बात, Hijab को लेकर आज कर्नाटका हाई कोर्ट ने जो कहा वो मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ। उन्होंने ये कहा है कि जो स्कूल्स खुलेंगे उसमें कोई Hijab पहन के नहीं आएंगे, जो कहा गया है। और उसी को लेकर कुछ लोग जो हैं सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटा रहे हैं। अच्छी बात है, हमारे यहाँ पर कानून व्यवस्था है, हमारे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है, आप जा सकते हैं, वहाँ पर भी जा सकते हैं। वहाँ का जो डिसीज़न आएगा वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो फिलहाल आज पूरा दिन कश्मीर फाइल्स के को के साथ साथ Hijab को लेकर भी कंट्रोवर्सी चलती रही है। बड़े सारे लोग जो हैं इसके अंदर अपनी अपनी राय दे रहे हैं और कई सारे लोग जो देश के अंदर आग लगाने की कोशिश करते हैं वो भी अपनी अपनी गलत राय दे रहे हैं, जिनमें से कुछ आपको कमेंट्स में भी दिख रहे होंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यूनिफॉर्म। ना ही जो यूनिफॉर्म है उसके अंदर किसी तरह की भेदभाव नहीं होता। अगर एक स्कूल के अंदर सफ़ेद कलर की शर्ट और ब्लू कलर की पैंट या जो भी उनका यूनिफॉर्म है, अगर एक बच्चा पहनता है तो दूसरा भी वही पहनता है, चाहे वो हिंदू धर्म का है, चाहे वो मुस्लिम धर्म का है, चाहे वो सिख धर्म का है। इसीलिए उन सभी में समानता आती है। यही चीज़ इंडियन आर्मी में भी है, एयरफोर्स में भी है, नेवी में भी है, Jammu Kashmir पुलिस में भी है, सीआरपीएफ में भी है, एसएसबी में भी है, आईटीबीपी में भी है। लेकिन कुछ धर्म के ठेकेदार इस चीज़ को धर्म का की बात लेकर सामने आ जाते हैं। जैसे इस इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी कुछ लोग आ रहे होंगे, ज़रूर आ रहे होंगे, वो नहीं रह पाएंगे। इसलिए मैंने पहले ही कहा कि मुझे धर्म के बारे में मेरे साथ डिबेट में मत आइएगा, जीत नहीं पाएंगे। क्योंकि अगर आप मेरे साथ डिबेट में आएंगे तो मैं जहां पर गीता पढ़ने को तैयार हूं वहां पर कुरान पढ़ने को भी तैयार हूं। लेकिन दिक्कत उन्हीं ठेकेदारों को आएगी जो बड़ा धर्म को लेकर ज्ञान बांटते हैं। क्या वो गीता पढ़ पाएंगे? ये बड़ा सवाल है।
Hijab को लेकर ये सारी कंट्रोवर्सी आज सुबह से चल रही है और उमर अब्दुल्ला और Mehbooba Mufti जी, इनको कोई चिंता नहीं है Jammu Kashmir की, यहाँ की अनएम्प्लॉयमेंट की चिंता नहीं है, पीएचई, पीडीडी, डेली वेजेस की चिंता नहीं है, और ये कमेंट कर रहे हैं Hijab के ऊपर। ये ठीक उसी तरह से बात है जिस तरह से मुझे कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि कश्मीर फाइल्स की बात करना छोड़िए, आप अनएम्प्लॉयमेंट की बात कीजिए। मैं हमेशा अनएम्प्लॉयमेंट की बात करता हूँ, लेकिन आज कश्मीर फाइल्स की बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कश्मीरी हिंदू पंडितों के साथ जो हुआ वो सबके सामने आना चाहिए। वो एक हिम्मत दिखाई है विवेक रंजन अग्निहोत्री जी ने, और हमें भी हिम्मत दिख, दिखानी चाहिए उस फिल्म को देखकर। मैंने कल भी कहा था, अगर कोई व्यक्ति इस फिल्म को नहीं देख पा रहा है वो मुझे कांटेक्ट कर सकता है nine four one nine three nine one zero five zero पर। उनकी टिकट का खर्चा मैं उठाऊंगा और मैं स्पॉन्सर करूंगा उनकी टिकट। फारूक अब्दुल्ला जी, Mehbooba Mufti जी, उमर अब्दुल्ला जी, अगर वो भी फिल्म देखना चाहें तो उनकी टिकट भी मैं ही खर्चूंगा। उनको मैं अपने साथ कश्मीर फाइल्स दिखाने ज़रूर लेके जाऊंगा, अगर वो देखना चाहें। अगर वो बर्दाश्त कर सकते हैं सच तो चलिए हम एक साथ बैठ के फिल्म देखेंगे, पॉपकॉर्न, कोल्ड ड्रिंक, कॉफ़ी भी पियेंगे। आप चलिए, मन बनाइए चलने का, लेकिन सच को बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है। आज कई सारे लोग इस चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, 370, अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। मैं कई बार कहता हूँ, अस्तित्व की बात, अपने धर्म की बात और आपके साथ जो हुआ है, इस चीज़ को भी दुनिया के सामने लाना पड़ेगा, दुनिया को बताना पड़ेगा। हर बार कश्मीर की बात होगी तो सिर्फ कश्मीरियत नहीं जाएगी, कश्मीर की बात होगी तो डोगरियत भी आगे जाएगी, क्योंकि डोगरों ने 1990 में कश्मीरी हिंदू पंडितों को दोनों बाजुएं फैलाकर अपने गले से लगाया था जब उनको कश्मीर से निकाल दिया था। इसीलिए 1990 में डोगरियत सबसे आगे आई थी कश्मीरी हिंदू पंडितों को गले लगाने के लिए। हम डोगरों ने कश्मीरी हिंदू पंडितों को गले लगाया था, इसलिए ज़रूरी है हमारे डोगरों को भी पता होना। लेकिन कुछ, कुछ लोग उस इकोसिस्टम में इतने, इतने ज़्यादा, अ, घिर चुके हैं कि उनको समझ ही नहीं आ रहा, उनको समझ ही नहीं आ रहा, उनको इकोसिस्टम आगे सोचने ही नहीं देता। यही बात आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कही, कुछ इकोसिस्टम में इतने परेशान हो गए हैं कि उन लोगों को समझ ही नहीं आ रहा कि सच को कैसे एक्सेप्ट किया जाता है। ये इकोसिस्टम आज ये कुछ लोग जो ब्यूरोक्रेसी में, कुछ लोग जो एडमिनिस्ट्रेशन में घुसकर ये बीज बो रहे हैं, उस चीज़ को समझने की ज़रूरत है, उस चीज़ को देखने की ज़रूरत है। मेरे साथ कश्मीर फाइल्स ज़रूर देखिए और देखिए हमारे कश्मीरी हिंदू पंडितों के साथ क्या हुआ था। किसी बॉलीवुड के डायरेक्टर में हिम्मत नहीं थी। कहाँ है सलमान खान, कहाँ है शाहरुख खान? क्यों आज तक उन्होंने इस टॉपिक के ऊपर फिल्म नहीं बनाई?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा इमरजेंसी पे भी फिल्म बननी चाहिए, महात्मा गांधी जी पर भी फिल्म बननी चाहिए। क्यों? क्यों मार्टिन लूथर के बारे में ही पूरा वर्ल्ड जाने, क्यों महात्मा गांधी जी के बारे में ना जाने? पूरा वर्ल्ड जाने महात्मा गांधी जी को। इमरजेंसी में क्या कुछ हुआ ये भी फिल्म में होना चाहिए, हर चीज़ होनी चाहिए। पहली बार कश्मीरी हिंदू पंडितों का दर्द समझा है एक बॉलीवुड के डायरेक्टर ने, और उसने अकेले ये साबित किया, चाहे बॉलीवुड एक साइड हो लेकिन वो एक साइड है। और उन्होंने दिखाया, उस दर्द को दिखाया, सहन भी किया और दिखाया भी। कुछ कॉमेडियंस ने इनकी फिल्म को प्रमोट करने के लिए मना किया। वो कॉमेडियंस क्या जाने दर्द क्या होता है, उनका तो काम है कॉमेडी करना। कॉमेडियंस को नहीं पता कि कैसे किसी के दर्द को लोगों के सामने लाया जाता है। अनुपम खेर जी ने भी ये साबित, ये साफ कर दिया कि पूरी वीडियो दिखाओ कपिल शर्मा, मेरे दोस्त कपिल शर्मा, पूरी वीडियो दिखाओ, आधा सच मत सबके सामने लाओ कि तुमने मना किया पूरी स्टार कास्ट को इस फिल्म की प्रमोशन को सामने लाने के लिए, और किसके इशारों पर किया वो सब जानते हैं। कौन है डायरेक्टर, कौन लगा रहा है, प्रोड्यूसर कौन है, पैसा कौन लगा रहा है कपिल शर्मा के शो को। बाकी जो भी अपडेट्स रहेंगे हम आपको बताते रहेंगे, और आप लोग JK Media देखते रहिए। कई लोगों को मेरी इस वीडियो से परेशानी हुई होगी और उस परेशानी का कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है उस परेशानी का। उसका हल उन्हें खुद ढूंढना है। बड़ा आसान है ढूंढना उसका, उसका हल। अगर तो वो हल मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स में उनका हल है। हमारे काबिल डॉक्टर हैं, अगर वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ना देखें तो वो प्राइवेट देखते हैं, क्योंकि प्राइवेट उनके पास ज़्यादा लोग आते हैं, थोड़ी फीस लगेगी, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो वो काफ़ी डेट्स दे देंगे। अगर किसी के दिमाग में परेशानी है तो उनको डेट दी जाएगी, आप चार दिन के बाद आएँ। लेकिन मैं उनसे अपील करूंगा जिनके दिमाग में परेशानी है वो प्राइवेटली डॉक्टर्स को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि प्राइवेट वो डॉक्टर्स जल्दी देखते हैं और उनका इलाज भी जल्दी करेंगे, क्योंकि उसमें फ़ीस मिलती है। सरकारी हॉस्पिटल में पाँच रुपये की पर्ची, प्राइवेट देखेंगे तीन सौ रुपये से स्टार्ट है, पंद्रह सौ रुपये तक फ़ीस भी है। जैसे जैसे डॉक्टर्स की उनकी जैसे जैसे पॉपुलैरिटी है। देखते रहें JK Media. मेरी तरफ से सबको नमस्कार व राम राम।